हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं kamaljeet sir स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग इस चैनल पर प्लीज़ दोस्तों वीडियो को अंत तक देखेंगे। अंत में बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चंस मिलने वाले आपको, जो बहुत ही प्रॉफिट आपको कराएगा, एग्जाम्स में बहुत ही फ़ायदा पहुंचाने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखें। और वैसे दोस्त जो नए हैं वो अंत तक देखने के बाद अगर अच्छा लगे तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, शेयर करें। तो बिना टाइम वेस्ट किए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Number System के करते हैं और लेते हैं पहला क्वेश्चन। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन, हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कहता है दिया गया है कि one plus two plus three plus dot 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 ten बराबर पचपन हो तो इसका मान क्या होगा दोस्तों। तो सीधा सा आप इसका मान के लिए क्या करिए, इसको इसके रूप में ढालने की कोशिश करें। तो इसमें देखिए छः कॉमन दिख रहा है, तो आप छः पहले इससे कॉमन ले लें। तो अगर हम छः कॉमन ले लेते हैं दोस्तों तो यहाँ क्या बचेगा, अगर हम छः कॉमन ले लें तो बचेगा क्या, अगर यहाँ से छः चला गया तो छः इकाई छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चक चौबीस, डॉट डॉट डॉट, छः दहे साठ। कितना बचेगा दोस्तों, छः दहे साठ। अब देखिएगा सिक्स गुने यहाँ से इस यहाँ तक का मान कितना है दोस्तों, दिया गया है, कितना दिया गया है, फिफ्टी फाइव, पचपन यहाँ तक का मान है। तो इसका वैल्यू क्या रखेंगे, पचपन। अब सिर्फ आप पचपन से छः को गुणा कर दे, छः पचे तीस के शून्य बाकी तीन, छः पचे तीस और तीन तैंतीस, यानी तीन सौ तीस, ऑप्शन नंबर सी। इसका शॉर्टकट ट्रिक क्या है दोस्तों कि यहाँ पर जो भी फर्स्ट जगह पर रहे, पहले स्थान पर जो भी रहे, उसको गुणा आप सीधा सा इस वैल्यू से कर दीजिए। तो डायरेक्ट छः गुणे पचपन, तीन सौ तीस हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसी तरह का क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। ध्यान देंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दो, यही हमारा क्वेश्चन नंबर दो, one two three dot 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 nine का क्यू डॉट डॉट बीस पच्चीस। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है आपको, क्या करना है, इसको लेना है और इसको किससे गुणा कर देना है, बीस पच्चीस से, यानी जीरो पॉइंट इलेवन का क्यू गुणे बीस पच्चीस। प्रोसेस वही है, जीरो पॉइंट इलेवन गुणे वन, जीरो पॉइंट इलेवन गुणे टू, तो सेम चीज़ इलेवन का क्यू कॉमन हो जाएगा। अब इसको गुणा करिएगा तो ग्यारह का क्यू होता है तेरह सौ इकतीस और तीन बार है तो दो कितना होगा, छः अंक के बाद होगा दो दो चार दो छः, यानी नीचे छः जीरो गुणे बीस पच्चीस। अगर आप इन दोनों को आपस में गुणा करते हैं दोस्तों तो आपको मिल जाएगा, अगर बीस पच्चीस गुणे तेरह सौ इकतीस करते हैं तो मिलेगा आपको Two six nine five two seven five और छः अंक के बाद दशमलव one two three four five six, यानी आंसर हो जाएगा two point six nine five two. तो कौन सा है ऑप्शन यार दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी। तीसरा क्वेश्चन भी इसी पैटर्न पे आधारित है दोस्तों, तो वीडियो को आप पाउस करें, पाउस करके पहला इसका सॉल्यूशन कर ले, फिर जा कर के आप वीडियो, फिर हमारा सॉल्यूशन देखें। तो प्लीज़ दोस्तों पहले पाउस करके आप इसको सॉल्व कर ले। उम्मीद करते हैं आपने ऐसा किया होगा। तो डायरेक्ट क्या करेंगे, अब इसमें से एक जैसे हम तीन से चार क्वेश्चन लेते हैं जिससे कि आपका कंसेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो। प्रोसेस में चार कॉमन लेंगे, वही चीज़ होगा, चार कॉमन हो जाएगा तो यहाँ एक बचेगा तो एक का क्यू, आठ बचेगा दो का क्यू, सत्ताईस बचेगा तीन, एक हज़ार बचेगा दस का क्यू। तो डायरेक्ट चार गुणे तीस पच्चीस करेंगे, चार गुणे तीस पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, चार तिया बारह, एक, एक सौ इक्कीस, यानी एक सौ इक्कीस पे double zero, option number C. ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, question number four. Question number six क्या कहता है दोस्तों, one plus point six plus point zero six plus point zero zero six plus point zero zero six six. अगर आप इसको ऐड करिएगा तो क्या होगा दोस्तों, वन पॉइंट एक अंक के बाद दशमलव के बाद सिक्स है, दशमलव के बाद सिक्स, फिर दो अंक के बाद सिक्स है तो एक यहाँ होगा, फिर जीरो। इसी तरह से ये dot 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 infinity तक चला जाएगा दोस्तों। कहाँ तक चला जाएगा? इन्फिनिटी तक चला जाएगा। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं वन पॉइंट सिक्स पे रैकरिंग दोस्तों। रैकरिंग हम बताएंगे, स्पेशल एक वीडियो उसके लिए हम बना करके डालेंगे। रैकरिंग अभी तक नहीं डाला है, लेकिन जल्द से जल्द उम्मीद करते हैं उसका वीडियो हम डाल देंगे। तो 1.6 पे रैकरिंग, रैकरिंग का मतलब होता है दोस्तों, अभी सीधा सा रफ आइडिया में आप जान लीजिए, दशमलव के पहले जो भी रहे उसको पूर्णांक में लिख लीजिए, दशमलव के बाद को पूर्णांक लिखिए। छः और छः पे रैकरिंग है तो रैकरिंग वाले अंकों के लिए नौ होता है, तो ये नौ हो जाएगा। तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, वन पूर्णांक दो बटा तीन हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर ए। यानी क्वेश्चन नंबर पाँच लेते हैं दोस्तों, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, one plus two plus three plus four dot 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 forty nine plus fifty plus forty nine घटते हुए फिर एक तक है दोस्तों। हम आपको देखिए एक छोटा सा कंसेप्ट देते हैं दोस्तों। अगर one plus two plus one करिएगा तो कितना मिलेगा दोस्तों, चार। अगर one plus two plus three plus two plus one कीजिएगा दोस्तों तो एक दो एक तीन, तीन तीन छः, दो आठ एक नौ। एक और लेते हैं, one plus two plus three plus four plus three plus two plus one कीजिएगा तो सोलह आएगा। दो एक तीन, तीन छः चार दस, तीन तेरह, दो पंद्रह एक सोलह। यानी देखिए दो बीच में था, बीच का स्क्वायर चार, तीन बीच में पड़ा, तीन तिया नौ, चार के बाद घटना हुआ चार चौक सोलह। तो यहाँ बीच में पचास है तो पचास का अगर हम स्क्वायर कर दे दोस्तों तो पचास का स्क्वायर कर देंगे तो हमारा इसका ऐड कितना हो जाएगा, पचास का स्क्वायर, तो पचास का स्क्वायर कितना, पच्चीस सौ। हमारा आंसर हो जाएगा पच्चीस सौ, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। सारा कंसेप्ट पे आधारित होता है, आप चीज़ों को बारीकी से समझने की कोशिश कीजिएगा तो कभी दिक्कत नहीं होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, तो ये लेते हैं।
ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। एक सारा तो एक ही चीज़ आगे पीछे लिखा हो तो किसी एक को हम लोग लिख लेते हैं, दो बटा तीन, तीन बटा पाँच, सात बटा नौ, नौ बाई ग्यारह और आठ बाई नौ। अब इसमें बड़ा कौन है छोटा कौन है, तो इसके लिए हम लोग एक मेथड का इस्तेमाल करते हैं, अंश और हर का अंतर मेथड। क्या करते हैं? अंश और हर का अंतर मेथड। इसमें क्या करते हैं, अंश और हर का अंतर निकालते हैं, ठीक है, अंश और हर का अंतर निकालते हैं और अंतर से अंश में भाग लगाते हैं। अंतर से क्या करते हैं, अंश में भाग लगा देते हैं, बस। अब देखिए तीन और दो का डिफरेंस एक, और जो भी अंतर आया उसमें अंश को डिवाइड करेंगे तो वन टू ज़ा टू, टू आ जाएगा। बात समझ रहे, वन टू ज़ा टू। अब पाँच में से तीन को, को घटाएंगे डिफरेंस दो आएगा। अब तीन में दो से डिवाइड करेगा करेंगे डेढ़ आ जाएगा। सात में से नौ गया दो, दो में सात से डिवाइड करेंगे साढ़े तीन आ जाएगा। ग्यारह में से नौ गया दो, दो में नौ को नौ में दो से डिवाइड करेंगे साढ़े चार, और एक नौ में से आठ गया एक, एक में आठ से डिवाइड करेंगे आठ। इसमें कहता है अवरोही क्रम, तो अवरोही क्रम का मतलब होता है दोस्तों घटते क्रम। क्या होता है? घटते क्रम, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना, यानी सबसे पहले बड़ा। तो सबसे बड़ा कौन होगा दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें सबसे बड़ा आठ बटा नौ है, तो सबसे बड़ा आठ बटा नौ पहले लिखा होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है। उसके बाद साढ़े चार है यानी नौ बटा ग्यारह है, उसके बाद साढ़े तीन है सात बटा नौ है, उसके बाद दो है तो दो बटा तीन है, और सबसे बाद में डेढ़ है तो तीन बटा पाँच है, यानी ऑप्शन नंबर सी। ये है हमारा अंश और हर का अंतर मेथड जो फ्रैक्शन को आरोही अवरोही में करते समय हमें सुविधा पहुंचाता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चंस को देखें गौर से दोस्तों, जो बताया जा रहा है उसको एकदम पूरी तरह से समझने की कोशिश करें और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दें। अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सात दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात कहता है दो संख्याओं का योग नौ है। तो पहले तो आप देख लीजिए जो दो संख्याएं हैं उनका योग नौ आता है या नहीं। आठ एक नौ, सात दो नौ, छः तीन नौ, पाँच चार नौ, ये सारी संख्याओं का योग नौ आता है। किन्हीं दो संख्याओं का यानी ए प्लस बी बराबर नाइन होना चाहिए इनके व्युत्क्रम का योग, यानी one by A plus one by B, अगर इसका व्युत्क्रम का योग निकालिएगा तो A plus B by A B होना चाहिए। अब ए प्लस बी बटा ए बी का मान कितना होना चाहिए, वन बाई टू। तो ए प्लस बी आठ एक नौ और ए गुने बी आठ इकाई आठ, ये एक बटा दो आएगा नहीं आएगा, तो हमारा आंसर ए नहीं होगा। इसका देखते हैं सात दो नौ और सात दूनी चौदह, ये भी नहीं होगा। छः तीन नौ और छः तिया अठारह, तो नौ दूनी अठारह एक बटा दो, पाँच चार नौ पाँच चौक बीस, यानी हमारा आंसर एक उनके व्युत्क्रमों का योग वाला कौन ऑप्शन फिट हुआ, ऑप्शन नंबर सी।
नौ तो सबका आ रहा था, उनके व्युत्क्रम का योग मतलब होता है A B, A plus B बटा ए बी, तो ए प्लस बी छः तीन नौ और छः तिया अठारह, हल करके लाएंगे एक बटा दो, तो उनके व्युत्क्रमों का योग बटा दो दिया है, यानी हमारा कौन सा ऑप्शन फिट बैठा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट। ये हमारा क्वेश्चन नंबर आठ कहता है दोस्तों ए और बी विषम संख्या है, तो आप ए का मान कुछ भी मान लो एक और बी का मान तीन मान लो, ठीक है। अब इनके विषम अंक अगर इनमें से कौन सा सम होगा, कौन सा सम होगा, कौन सा सम होगा। अब यहाँ बैठा दीजिए एक प्लस तीन, तीन एक चार, हमारा तो सम यही हो गया दोस्तों, तो हमारा आंसर ये होगा। लेकिन आगे भी चेक करते हैं, one plus three plus one, three two five, ये नहीं होगा। वन गुने थ्री तो नहीं होगा, वन गुने थ्री प्लस टू तो तीन दो पाँच नहीं होगा, सारा भी सम आ गया, ये सम आ गया, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ दोस्तों, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन कहता है श्रेणी वन बाई फाइव गुने six plus one by six गुने seven plus one by seven गुने एट के पहले बीस पद, तो पाँच हो गया है तो बीस पाँच पच्चीस तक, यानी इसको यहाँ तक लिखना पड़ेगा, वन गुने फाइव गुने सिक्स प्लस वन गुने सिक्स गुने सेवन प्लस वन गुने सेवन गुने एट, पच्चीस तक जाएगा, यानी वन गुने चौबीस गुने पच्चीस, ठीक ना। ऐसा हमने भी पीछे Number System में कुछ वीडियो डाला है जो इस तरह के क्वेश्चन से रिलेटेड है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इनका डिफरेंस एक आ रहा है और ऊपर भी एक हो, या आप ऐसे समझ लो, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं one by five minus one by six, इसको हल करिएगा तो एक बटा तीस आएगा। फिर one by six minus one by seven plus one by seven minus one by eight plus dot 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 plus one by चौबीस माइनस वन बाई पच्चीस, तो इधर माइनस एक बटा चौबीस होगा, यानी सारा का सारा कट जाएगा दोस्तों, आपका बच जाएगा एक बटा पाँच माइनस एक बटा पच्चीस। आपको ये लाइन लिखने की भी ज़रूरत नहीं थी। ऐसे प्रश्नों के लिए होता है कि अगर नीचे का डिफरेंस ऊपर लिखा हुआ हो, जैसे छः में से पाँच गया एक, सात छः में सात में से छः हो गया एक, तो सीधा हो जाता है एक बटा प्रथम पद माइनस एक बटा अंतिम पद। अब पाँच पच्चीस का एलसीएम पच्चीस, ठीक है, पच पचे पच्चीस एक, पाँच में से एक गया चार बटा पच्चीस, दशमलव में है तो नीचे को चार से गुणा कर देते हैं, ऊपर को भी चार से गुणा कर देते हैं, तो ऊपर हो जाएगा चार चक सोलह, नीचे हो जाएगा पच पचे पच्चीस। हल करने का तरीका है, यानी point one six, option number A. ये हमारा क्वेश्चन, ये लिखने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट एक लाइन में इस चीज़ को बना। बीस पदों तक कहा गया था तो बीस और पाँच, पाँच से शुरू हुआ है तो पाँच और बीस पच्चीस होगा, यानी पच्चीस तक जाकर के आप जोड़ सकते हैं, एक पद, दो पद, तीन पद, ऐसे कर करके आपको बीस पद तक लिखने हैं, तो आप चेक कर सकते हैं खुद से। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नौ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर दस कहता है दोस्तों कि चार पर पावर इक्यानवे, चार पर पावर बानवे, चार पर पावर तिरानवे, चार पर पावर चौरानवे किससे विभाजित होगा? तो पहले तो जान लीजिए ऐसे क्वेश्चंस के लिए ऑप्शन मस्ट है दोस्तों, विदाउट ऑप्शन आप कह नहीं सकते हैं कि किससे, चूंकि ये बहुत सारी संख्याओं से विभाजित होगा। हम दिखाते हैं आपको कैसे। तो ऐसा क्वेश्चन जब भी रहता है दोस्तों तो सबसे पहले जो कॉमन होता है कॉमन लेते हैं। तो कॉमन क्या होता है, अगर आधार समान है तो जो मिनिमम पावर होता है वो कॉमन लेते हैं, यानी चार पर पावर इक्यानवे कॉमन होगा। लेकिन मेरे बनाने के तरीके अनुसार हम क्या करते हैं, जितना कॉमन होता है उससे एक कम लेते हैं। तो यहाँ इक्यानवे कॉमन होने वाला है तो हम उससे एक कम लेंगे, यानी चार पर पावर नब्बे कॉमन लेंगे। यानी चार पर पावर अगर हम नब्बे कॉमन ले लिए दोस्तों तो यहाँ एक चार बचेगा, नब्बे चला गया तो एक बचेगा, यहाँ दो बचेगा, चार चौक सोलह, यहाँ तीन बचेगा चौंसठ, यहाँ चार बचेगा चौंसठ चौक दो सौ छप्पन। ये चार पर पावर नब्बे, इसको जोड़ दीजिए दो सौ छप्पन और चार, दो सौ साठ और साठ, तीन सौ बीस और बीस, तीन सौ चालीस दोस्तों। इस पूरी संख्या को कौन विभाजित कर सकता है? आप देख सकते हैं 340 है तो ये दो से भी विभाजित होगा। इसका मत लीजिए, इसको ज़रूरत नहीं कि इसको काटे। अगर हमारे पास पंद्रह गुणे दो है तो ये तीन से नहीं कटेगा, कटेगा तीन पचे पंद्रह, जरूरी नहीं कि ये विभाजित हो, पंद्रह दूनी तीस, तो इससे कोई मतलब नहीं। इसको अगर आप काट सकते हैं तो ये जीरो से भी कटने, दस से भी कटने वाला है, पाँच से भी कटने वाला है, दो से भी कटने वाला है, चार से भी कटने वाला है, तो बहुत सारी संख्याएं से कटने वाला है ये। तो हम इस तरह से इसका आंसर तो कर नहीं सकते, तो इसके लिए हम लोग ऑप्शन करेंगे। अब तीन से तो कटेगा नहीं, तीन सौ चालीस, ग्यारह तेरह, यानी सत्रह दूनी चौंतीस, किससे कटेगा दोस्तों? सत्रह से कटेगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन इसी में हम लोग लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह क्वेश्चन क्या कहता है, किसी संख्या को दो से गुणा करके सोलह जोड़ा जाता है। कोई संख्या x है, इसको दो से गुणा करके सोलह आप जोड़ दो, ठीक है, जो कह रहा है हम लोग वही कर रहे हैं। किसी संख्या को दो से गुणा करके सोलह जोड़ दिया जाता है और प्राप्त योगफल को दो से विभाजित कर दिया जाता है, और फिर प्राप्त भागफल में ये जो भागफल आया इसमें से मूल संख्या घटा दी जाती है। तो बताइए शेषफल क्या होगा, इसको घटाएंगे तो इसका कुछ तो सॉल्यूशन आएगा दोस्तों। अब इसको हल कर लेते हैं। Two x by two plus, इसको अलग अलग लिख देते हैं, सोलह बाई टू माइनस एक्स, दो से दो कट गया यानी एक्स आठ, एक्स प्लस आठ माइनस एक्स, एक्स एक्स कट गया, यानी हमारा सॉल्यूशन क्या आ जाएगा दोस्तों, आठ। देखिएगा एक चीज़ यहाँ पर समझिएगा, अगर दो जोड़ किसी संख्या को दो से गुना करके सोलह जोड़ा जाए, फिर दो से भागा दे करके वही संख्या घटाई जाए, तो यहाँ जितना भी जोड़ा जाए उसका जितना से भागा देते हैं सिर्फ भागा दीजिए, दो अठी सोलह, आठ आ जाएगा दोस्तों हमारा आंसर। लेकिन हाँ ऐसा रहे तब पैटर्न आप देख लीजिए। इसी पर एक क्वेश्चन हम और देते हैं, सेम पैटर्न सेम कंसेप्ट, कोई एक्स्ट्रा कल, कर, चीज़ नहीं जोड़े इसमें, सेम है। एक संग पहले वीडियो को पॉज करें दोस्तों और पहले खुद से बनाने का प्रयास करें।
उम्मीद करते हैं आपने ऐसा किया होगा। एक संख्या को पाँच से गुणा करके गुणनफल के साथ पच्चीस जोड़ दिया जाए तो पाँच गुणा करके पच्चीस जोड़ दिया जाए और फिर इसे पाँच से भागा दे दिया जाए और फिर संख्या घटा दी जाए तो शेष क्या बचेगा? फिर वही करेंगे, पाँच एक्स भागा पाँच कट जाएगा, पच्चीस बटा पाँच यानी पाँच माइनस एक्स, एक्स एक्स कट गया यानी पाँच बचा। अब डायरेक्ट यहाँ से पाँच से भागा दे देते पच्चीस में तो पाँच पच्चे पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी। हमारा आज के क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर तेरह और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन बहुत ही आसान है। किसी संख्या को दुगना कर दीजिए, कोई संख्या x है इसको दुगना कर दिया हमने, उसमें बीस जोड़ दीजिए, ठीक है। किसी संख्या को दुगना करके बीस जोड़ने पर जो हमें प्राप्त हो रहा है वही चीज़ उस संख्या को आठ से गुणा करके उसमें चार घटाने पर भी प्राप्त होता है। यानी अगर दुगना करके बीस जोड़ेंगे तो वही आएगा जो आठ गुना करके चार घटाएंगे। तो संख्या क्या है, आप यहाँ कर लीजिए आठ एक्स, ये दो इस उधर जाएगा तो आठ में से दो गया छः एक्स, बीस और चार इधर आके जुड़ जाएगा बीस चार चौबीस, छः चक चौबीस, तो एक्स बराबर कितना होगा चार, चार दूनी आठ तो बीस आठ अठारह, आठ चौक बत सॉरी चार दूनी आठ प्लस बीस आठ अट्ठाईस, तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस में से चार गया अट्ठाईस, दोनों कंडीशन में सेम आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया, मेरे बताए गए मेथड्स आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कैसा लगता है दोस्तों, कमेंट करके बताएं कैसा लगता है दोस्तों, और साथ ही अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। और जो भी मित्र, जो भी दोस्त हमारे चैनल पे नए हैं और जिन्होंने पूरा वीडियो देखा है, अगर मेरे बताए गए मेथड्स आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए thank you very much दोस्तों।